हलो फ्रेंट्स बहुत बरी खबर निकल के आई है खबर इंडियन टीम से जुड़ी है खबर किया है यह जानने के लिए वीडियो को एंट तक जरूर देखे फ्रेंट्स भारत अर अफगनिस्तन के बीच दिल्ली के औरुण जेटली स्टेडियम में मुकाबला खेला जा रहा ह रोहित ने अफगनिस्तन के खिलाप मैच में एक बड़ा रेकर्ड अपने नाम किया वो अंतरस्ट्रे क्रिकेट में दुनिया के सबसे ज़्यादा चक्के लागाने वाले बल्लेबाज बन गये है इस मामले में उन्होंने वेस्टेंजिस के पूर्व बल्लेबाज को पीछे चोड़ दिया है इस मैच में उतरने से पहले हीटमेन को सबसे ज़्यादा चक्के का रेकर्ड अपने नाम करने के लिए तीन चक्के की जरूरत थी क्रिस गेल अंतरस्ट्रे क्रिकेट में सबसे ज़्यादा 553 चक्के लगाये थे उन्होंने ऐसा 483 अंतरस्ट्रियों मैचों की 551 पारियों में किया था ओही रोहित ने सिर्फ 453 अंतरस्ट्रियों मैचों की 473 वी फारी में यह एकॉड अपने नाम किया। क्रिस गेल की आत्मकाथा का नाम ही six मेशिन है लेकिन अब अंतरस्ट्रिय क्रिकेट के नए six मेशिन रोहित सर्मा बन चुके हैं फ्रेंड्स चलिए देखते हैं अंतराश्ट्रिय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लागाने वाले बल्लेवाज 555 छक्के रोहित सर्मा भारत 553 छक्के क्रीज गेल वेस्ट इंडीज 476 छक्के साइद अफरीदी पाकिस्तान 358 छक्के ब्रेंडन मैक कुलाम न्यूजिलेंड 383 छक्के मार्टिन गुप्तिल न्यूजिलेंड के है ये वीडियो में इतना ही आई हो ये अपडेट आप लोगों को अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक्स यार कमेंट्स जरूर करें और चैनल में नए हैं तो प्लीज इस चैनल को अभी सबस्ट्राइब करें मीते हैं आपसे एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार